क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, ऊष्मा का एक बॉडी से दूसरे तक संचरण के लिए। इसका आंसर है दोनों वस्तुओं का तापमान अलग होना चाहिए। Question number twenty two, swamping प्रतिरोध किस पदार्थ से बनता है? इसका आंसर है मैंगनीन और तांबे का मिश्र धातु। Question number twenty three, crystal में परमाणु कंपन की आवृत्ति कौन निर्धारित करता है? इसका आंसर है उसमें पड़ोसी के साथ बनाए हुए आबंधों की कठोरता। Question number twenty four, carbon प्रतिरोध से संयोजन क्या है? इसका आंसर है ठीक से अलग किया हुआ carbon black. Question number twenty five, दो आवेशित निकायों में से क्या एक समान हो तो उनमें से कोई विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती है? इसका आंसर है विभव। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, एक आवेशित कण के कार्य करने की क्षमता को क्या कहते हैं? इसका आंसर है विद्युत विभव ऊर्जा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, विद्युत दाब को किसके रूप में भी जाना जाता है? इसका आंसर है voltage. Question number twenty eight, शीशे का प्रतिरोध कितना होता है? इसका आंसर है बीस दशमलव आठ गुणते दस घात माइनस आठ ohm metre. Question number twenty nine, यदि प्रतिरोध ओम के नियम का पालन करता है तो उसे क्या कहा जाता है? इसका आंसर है रेखीय प्रतिरोध। क्वेश्चन नंबर थर्टी, विद्युत विभव की एसआई इकाई क्या है?
इसका आंसर है volt. Question number thirty one, मानव शरीर का प्रतिरोध कितना होता है? इसका आंसर है एक हज़ार ohm. Question number thirty two, उच्च वोल्टता का इंसुलेशन प्रतिरोध किसके क्रम में होता है? इसका आंसर है एक हज़ार mega ohm. Question number thirty three, किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। इसका आंसर है उस बिंदु पर विभव प्रवणता के बराबर होती है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, यदि तीन तारों की चालकता दो, तीन और छः ओम है और वे समांतर संयोजित की गई हैं तो परिपथ का कुल प्रतिरोध होगा। इसका आंसर है एक बटा ग्यारह ohm. Question number thirty five, basic SI यूनिटों की संख्या कितनी होती है? इसका आंसर है सात होती है। Question number thirty six, system के लिए शून्य प्रारंभिक स्थिति का क्या अर्थ है? इसका आंसर है प्रणाली स्थिर है और इसके किसी भी घटक में कोई ऊर्जा संग्रहित नहीं है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, विद्युत आवेशों के बीच बल के लिए लगने वाला कूलाम का नियम लगभग किसके सदृश होता है? इसका आंसर है न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण नियम। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, यदि एक परमाणु एक या एक से अधिक इलेक्ट्रॉन खोता है तो क्या बन जाता है? इसका आंसर है विद्युत धनात्मक। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, खोखले संचालक गोले के भीतर विद्युत क्षेत्र। इसका आंसर है शून्य होता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, दो समान और एक रूप आवेश के मध्य में तीसरा समान और एक रूप आवेश को स्थापित किया जाता है, यह तीसरा आवेश कैसा होता है? इसका आंसर है अस्थायी साम्यावस्था में।